हेलो दोस्तों, अगर आप एक iPhone यूज़र हो और आपको बेस्ट Video recording की सेटिंग्स चेक करनी है कि मैं कौन सी सेटिंग्स में वीडियो बनाऊं जो मेरे को बेस्ट रेजोल्यूशन, हाईएस्ट क्वालिटी में और बेस्ट एफपीएस दे। एफपीएस होता है फ्रेम्स पर सेकंड। तो दोस्तों, अगर आप iPhone के कैमरा से 100% आउटपुट लेना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, कोई स्टेप मिस ना करना। मैं आपको iPhone के कैमरा की Video recording की बेस्ट सेटिंग बताने जा रहा हूँ, चाहे आप रील्स शूट कर सक करते हो, चाहे आप यूट्यूब वीडियोज़ या व्लॉग्स बनाते हो। सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले गाइज आपको जाना है iPhone के कैमरा में। सो जैसे ही आप कैमरा ओपन करोगे आपको नॉर्मल एप्पल के कैमरा का लेआउट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं फ़ोटोज़ की जो इस वीडियो में सेटिंग्स नहीं बताने वाला, वीडियो के केस में मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप ना जूम वाले लेंस के साथ वीडियो शूट करो। सो दोस्तों, अगर आप रील्स शूट कर रहे हो ना, अगर आपको अपना जूम्ड वाला लेंस या मैक्सिमम जूम वाला लेंस से शूट करोगे, इससे क्या होगा कि आपकी वीडियोस में डेप्थ इफेक्ट फील होगा। आपकी वीडियोस ना ऐसे फील करेंगी कि जैसे वो डीएसएलआर कैमरा से शूट हुई हैं। So I recommend you to just shoot with आप मैक्सिमम जो आपको कैमरा लेंस दिया गया है ना जूम, उसके साथ शूट करो। जैसे टू एक्स इस केस में, ये मेरे पास 15 प्रो मैक्स है, इस केस में जो टू एक्स कैमरा लेंस है ना वो बेस्ट काम करेगा। सो, यहाँ पर आपको ना अभी मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके केस में एक्शन मोड है आपके फ़ोन में, सो आपको उसको ऑफ रखना है, क्योंकि एक्शन मोड में ना iPhone मोस्टली कोशिश करता है कि आपकी वीडियोस स्टेबल बनाएं, ना कि क्लियर बनाएं, राइट। सो आपको एक्शन मोड ऑफ रखना है, इसको ऑन नहीं करना है। सो मैं आपको रिकमेंड यही करूँगा कि जब आप बेटर लाइटिंग कंडीशन में हो या किसी भी लाइटिंग कंडीशन में हो तो आपको एक्शन मोड ऑफ रखना है। एक्शन मोड सिर्फ उसी टाइम ऑन करो जब आप भाग रहे हो या वॉकिंग के दौरान अपनी वीडियो शूट कर रहे हो, राइट। सो ये तो हो गया कि आपको कौन सा कैमरा लेंस शूट करना है। सो, अभी मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन में एक्सपोजर की सेटिंग्स कैसे कर सकते हो। सो, दोस्तों, अगर आपके केस में हार्श सनलाइट है, सो आपको ना यहाँ पर अपने iPhone के स्क्रीन के ऊपर एक बार टैप करना है और यहाँ आपको एक्सपोजर दिख रहा है, राइट, एक्सपोजर का आइकन, और यहाँ पर आपको सन का आइकन देखने को मिलेगा राइट there. यहाँ पर आप देख सकते हो सन का आइकन है। अगर आप इसको swipe अप करते हो तो आपकी वीडियोस में लाइटनिंग बढ़ना शुरू हो जाएगी। आप देख पाओगे कि यहाँ पर लाइटिंग जो है ना ओवर एक्सपोज हो रही है। सो अगर आप इस चीज़ में इस चीज़ को नहीं चाहते सो आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप डाउन या ड्रॉप्ड एक्सपोजर में रात की वीडियो शूट करोगे सो वो और डार्कर फील होंगी, जो कि बहुत बेहतर लगता है। सो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो। तो अब बात करते हैं रेजोल्यूशन की। ये एक्सपोजर की सेटिंग्स मैंने आपको बता दी है। सो गाइज अगर आपको रेजोल्यूशन हाईएस्ट चाहिए हर बार तो मैं आपको चलता हूँ बेस्ट सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाओ और फिर आपको कैमरा ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर आपको रिकॉर्ड वीडियो का ऑप्शन देखने को मिल रहा है।
आपको अगर बेस्ट और हाईएस्ट रेजोल्यूशन चाहिए तो 4K eight sixty F P S best और हाईएस्ट रेजोल्यूशन है। लेकिन इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन की स्टोरेज स्पेस जल्दी फिल आउट हो जाएगी, ऑक्यूपाई हो जाएगी। सो अगर आप चाहते हो कि आपको ठीक ठाक सी सेटिंग मिल जाए कि आप नॉर्मल वीडियो शूट करना चाहते हो लेकिन वो बढ़िया क्वालिटी की भी हो और उसमें एफ पी एस भी बढ़िया क्वालिटी के आए, फ्रेम्स भी, तो आप ten eighty at sixty F P S रख सकते हो। ये जो इस टाइम वीडियो शूट हो रही है जो आप देख रहे हो ये इसी सेटिंग्स पर हो रही है ten eighty at sixty F P S पर। तो अगर आपको हाईएस्ट या मैक्सिमम रेजोल्यूशन चाहिए तो आप four K at sixty F P S पर क्लिक कर दो। सो अब आपको ये नीचे ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है शो पाल फॉर्मेट्स। सो इसका मतलब क्या है? सो दोस्तों इंडिया में ना हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी की फ्रिक्वेंसी है वो है fifty hertz, right. So guys जो iPhone के कैमरास हैं ना वो सिक्सटी हर्ट्ज़ जैसे कनाडा या नॉर्थ अमेरिका के या यूएस के फ्रिक्वेंसी के हिसाब से डिज़ाइंड हैं। सो दोस्तों अगर आप ये सिक्सटी हर्ट्ज़ की जो कैमरा फ्रिक्वेंसी एप्पल ने सेट की है, अगर आप फिफ्टी हर्ट्ज़ वाली इलेक्ट्रिसिटी में यूज़ करोगे, आपने देखा होगा कि इंडोर लाइटिंग कंडीशन में ना कभी-कभी रात को जब लाइट कम होती है तो फ्लिकर करती है वीडियो, वो इसी कारण होती है क्योंकि फ्रिक्वेंसी का डिफरेंस है। सो यहाँ पर गाइज अगर आप शो पाल फॉर्मेट्स एक्टिवेट करोगे और फिर जब आपकी वीडियो में फ्लिकरिंग हो रही है ना, तो आप दोस्तों यहाँ पर जिस भी वीडियो सेटिंग पे जिस भी रेजोल्यूशन में आपको पाल दिख रहा है ना, अगर आप उस पर सेट कर दोगे तो आपकी फ्लिकरिंग बंद हो जाएगी। फिर आपकी iPhone की एफ पी एस जो है ना वो कम हो जाएगी और iPhone की वीडियो जो है ना फ्लिकर नहीं करेगी। और जब आप नॉर्मल लाइटिंग कंडीशन में आ जाओ तो फिर से अपनी iPhone की वीडियो को यहीं पर रेजोल्यूशन को सेट कर दो। सो यहाँ पर ऑप्शन है इन्हांस स्टेबलाइजेशन, इस ऑप्शन को ऑन करो। एक्शन मोड लोअर लाइट इसको हमेशा बंद रखना। एच डी आर वीडियो को ऑन रखो। अगर आप एच डी आर वीडियोस लोगे तो आपके iPhone की ब्राइटनेस जो है ना वो नॉर्मल से ज़्यादा दिखेगी, right. H D R videos जो है ना वो ब्राइटर होती हैं और जैसे आप Instagram पे कंटेंट अपलोड करोगे सो वो ऑटोमेटिकली एच डी आर मोड में ही कंटेंट अपलोड होगा। सो यहाँ पर ऑटो एफ पी एस दिख रहा है, इसको ऑटो पर ही सेट करो। लॉक कैमरा को हमेशा बंद रखना है वरना आपका iPhone video recording के दौरान कैमरास में शिफ्ट नहीं कर पाएगा। सो लॉक वाइट बैलेंस इसको भी ऑफ रखना है। सो दोस्तों ये है Video recording की सेटिंग्स। चलो जल्दी से मैं आपको स्लो मोशन की सेटिंग्स बता दूं और फिर चलते हैं हम अपने कैमरा की तरफ। सो रिकॉर्ड स्लोमो आपको हाईएस्ट रेजोल्यूशन और हाईएस्ट एफ पी एस में करनी है। रिकॉर्ड सिनेमैटिक मैं आपको रिकमेंड करूँगा टेन एटी या थर्टी एफ पी एस पे कर लो। अगर आपको फोर के रेजोल्यूशन चाहिए हाईएस्ट तो आप हाईएस्ट कर लो। सो अब मैं बात करता हूँ कैमरास में चलते हैं। सो दोस्तों ये जो मैंने आपको रेजोल्यूशन चेंज करवाई है वो आप कैमरा के अंदर भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको top right hand side corner में यहाँ four K at sixty F P S का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अगर आपको twenty four F P S record करने हैं मान लो, ठीक है, four K at twenty four F P S, आपको सिक्सटी के ऊपर क्लिक करना है और आपको ट्वेंटी मिल जाएंगे।
अगर आपको और ज़्यादा एफ पी एस चाहिए तो आप यहीं से ही अपनी जो सेटिंग है ना वो चेंज कर पाओगे, राइट। सो अगर आपको रेजोल्यूशन चेंज करनी है तो फोर के के ऊपर क्लिक करो, एच डी के ऊपर क्लिक करो, ऐसे आप शिफ्ट कर पाओगे अपनी वीडियोस के दौरान, राइट। सो यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सपोजर जो मैंने आपको पहले बताया वो आप यहीं से भी चेंज कर पाओगे। अगर दोस्तों आप यहाँ से टैप वगैरह नहीं करना चाहते तो आप यहाँ से कर लो अपनी वीडियोस में एक्सपोजर की एडजस्टमेंट, राइट। सो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कर सकते हो जो भी आपको सेट करना है, it's totally up to you. यहाँ पर आप मैनुअली भी सेट कर पाओगे। सो ये वीडियो कैसी, आपको ये फीचर्स कैसे लगे, do let me know in the comment section. So ये है iPhone की बेस्ट Video recording की सेटिंग्स। इसको आप अपने फ़ोन में सेट करके अपने iPhone के कैमरा से बेस्ट आउटपुट ले सकते हो। सो, कैसी लगी ये video, do let me in the comment section. Thanks for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.